Hello student, today we will discuss topic volume chapter 15 exercise 15.2। 15.1 में बेटा हमने डिस्कस किया था Area. अब Area और Volume में क्या डिफरेंस होता है बेटा, सबसे पहले आपको ये समझना होगा। देखो जो Area होता है ना वो एक फ्लैट सरफेस का होता है। जैसे देखो ये एक पेज है, ठीक है, इस पेज में आपको क्या कुछ दिखाई दे रहा है, इस पेज में आपको एक लेंथ दिखाई दे रही है और एक क्या दिखाई दे रही है, ब्रेड्थ दिखाई दे रही है। यानी कि इस पेज की एक लंबाई है और एक क्या है, चौड़ाई है। इसकी कोई मोटाई है या हाइट है इस पेज की? देखो हाइट तो इसकी है नहीं ना। तो जिन, जिन चीजों की सिर्फ लंबाई और चौड़ाई यानी कि लेंथ और ब्रेड्थ होती है बेटा, तो उसका हम, उसका जो वो एक जगह को वो कवर करता है, एक जगह को घेरता है। जैसे कि ये वाला पेज इतनी जगह को कवर कर रहा है, है ना, इतनी जगह को कवर कर रहा है, तो उस जगह को बोलते हैं Area. जब जिसकी सिर्फ क्या होती है बेटा, लंबाई होती है और क्या होती है, चौड़ाई होती है, ऊंचाई नहीं होती, तो उसको वो जो भी जगह को कवर करता है तो हम उसको कहते हैं कि उस, वो कितना Area कवर कर रहा है। अब क्या होता है बेटा कि जो चीजें सॉलिड होती हैं, सॉलिड का मतलब क्या है, जो जैसे कि आपकी ये इरेजर है, ठीक है, ये इरेजर पेज की तरह फ्लैट तो नहीं है ना, जैसे पेज था वो फ्लैट था, बिल्कुल पतला सा था। बट अगर हम इसको देखें, इस इरेजर को देखें, तो देखो इस इरेजर के पास क्या है, अपनी एक क्या है, लेंथ है, अपनी एक क्या है, लेंथ है। फिर इसकी एक क्या है बेटा, चौड़ाई भी है, ब्रेड्थ भी है। और ये देखिए ये इरेजर थोड़ी सी ऊंची भी है, आपकी इरेजर थोड़ी ऊंची भी होती है ना, मतलब इसकी हाइट भी है। तो एक इसको बोलते हैं सॉलिड, एक सॉलिड फिगर है ये। सॉलिड का मतलब जिस, जो एक, जिसकी एक ऊंचाई भी होती है, जैसे आपकी माचिस की डिब्बिया होगी या जैसे एक क्यूब हो गया, आप लूडो खेलते हो ना, लूडो में आपके पास ये देखिए एक डाइस होता है ना, ये वाला डाइस होता है ना, तो इसकी भी एक लंबाई होती है, एक चौड़ाई होती है, एक ऊंचाई होती है, लेंथ ब्रेड्थ एंड हाइट होती है। तो जिनकी लेंथ ब्रेड्थ एंड हाइट होती है उन फिगर्स को सॉलिड फिगर बोलते हैं, ठीक है। और इन सभी को क्या बोलते हैं, सॉलिड फिगर। और जैसे ये इरेजर, माचिस की डिब्बी होगी, तो जिनमें, जिनके ये फेसेस बेटा रेक्टेंगुलर होते हैं उनको क्यूबाइड बोलते हैं। और जो ये फेसेस होते हैं वो स्क्वायर की शेप में होते हैं, जैसे कि इस क्यूब की, ये देखिए, ये जो जितने भी आपको इसके फेस नजर आएंगे ये एक स्क्वायर में है, वर्ग में है, जिसकी लंबाई चौड़ाई सब बराबर होती है, तो इसको क्या बोलते हैं, क्यूब। जिसकी ये सारी स्क्वायर शेप में होती है, हर, हर फेस की तरफ देखिए बिल्कुल एक स्क्वायर बना होता है, वर्ग बना होता है, तो वो क्यूब होते हैं बेटे। पर जिसके फेसेस ऐसे करके लंबाई और चौड़ाई उसकी डिफरेंट होती है तो वो क्यूबाइड होते हैं। जैसे माचिस की डिब्बी हो गई या इरेजर हो गया, ये सारे क्यूबाइड के एग्जाम्पल हैं। क्यूब का एग्जाम्पल क्या है, क्यूब का एग्जाम्पल ये डाइस है, क्योंकि इसमें ये सब कुछ स्क्वायर सा होता है, यानी कि चौरस बिल्कुल एक जैसे होते हैं इसके फेसेस हैं जो। इसके लंबे चौड़े से होते हैं, जैसे ये लंबा है, ये थोड़ा सा कम है, ठीक है, एक जैसे नहीं होते। तो ऐसी चीजों का, ऐसी चीजें कितनी जगह को कवर, जैसे कि मान लीजिए कि ये चीज, ये कितनी जगह को कवर कर रही है, ऐसी सॉलिड चीज जिसकी लंबाई चौड़ाई ऊंचाई होती है, तो उसको Area नहीं बोलते, फिर उसको क्या बोलते हैं, Volume. जो तो फ्लैट सरफेस होता है उस, वो जितनी जगह ऑक्यूपाई करती है उसको Area बोलते हैं। जिसकी लंबाई चौड़ाई ऊंचाई होती है, जो एक सॉलिड बन जाती है, चाहे वो क्यूब हो चाहे वो क्यूबाइड हो, तो उसको क्या बोलते हैं बेटा, उ-, उसकी जगह को जो वो घेरती है उसको बोलते हैं Volume. अब हमें पता है बेटा कि जब हमने 15.1 में किया था कि जिसकी एक लंबाई होती है एक चौड़ाई होती है, तो हमने उसका Area कैसे फाइंड आउट किया था, उसका Area हमने फाइंड आउट करते हैं क्योंकि उसकी एक लंबाई, मान लीजिए एक पेज है छोटा सा, इसकी ये लंबाई है ये चौड़ाई है, तो इसका Area कैसे पता किया था हमने, लेंथ इनटू ब्रेड्थ से, ठीक है। और अगर ये इसके फेसेस सारे ऐसे करके स्क्वायर हैं तो हमने कहा था साइड, तो हमने उसका Area कैसे पता किया था, इसका Area पता किया था साइड इनटू साइड से, ठीक है। ये स्क्वायर है, ये रेक्टेंगल है। अब हम इसका बनाते हैं जो हमारे पास ये अब इरेजर है, ठीक है, वो इस शेप की होती है ना बेटे इरेजर, ठीक है। तो इसका कैसे पता करते हैं, इसकी एक लेंथ है, इसकी एक ब्रेड्थ है और इसकी एक हाइट भी होती है। तो अब इसके एरिया का नाम पड़ जाता है Volume. अब ये कैसे पता करते हैं, अगर इसकी दो चीजें थी तो उसको मल्टीप्लाई कर दिया था तो Area, अब इसकी तीन चीजें हैं, लंबाई चौड़ाई ऊंचाई है, तो हम इन तीनों को मल्टीप्लाई कर देंगे, length into breadth into height. इसमें बेटा जो पीछे यूनिट लगता है, यानी कि मान लीजिए आपका इसका आंसर 20 आ गया, तो आप लिखते थे स्क्वायर यूनिट, ठीक है, यानी कि जो भी सेंटीमीटर मीटर, यूनिट का मतलब होता है मीटर सेंटीमीटर जो भी है, आगे स्क्वायर लगा देते थे, स्क्वायर का मतलब होता है दो। अब यहाँ पर क्या है बेटे, तीन चीजें हैं, तीन चीजों को बोलते हैं क्यूबिक। मान लीजिए इसका आंसर कुछ भी आ गया, जो भी आपका Maths में आंसर आ गया, मान लो 50 आ गया आंसर, तो उसके साथ हम लगाएँगे क्यूबिक यूनिट, क्यूबिक यूनिट यानी कि क्यूबिक सेंटीमीटर क्यूब मीटर इस तरह से लगाएँगे। क्यूबिक का मतलब तीन होता है क्योंकि यहाँ पर तीन चीजें हैं ना, स्क्वायर का मतलब दो होता है क्योंकि यहाँ पर दो ही चीजें होती हैं, इसलिए इसका यूनिट पीछे स्क्वायर यूनिट बोलते हैं, इसके यूनिट को क्यूबिक यूनिट बोलते हैं, ठीक है। ये आपने याद रखना है, बहुत ही इजी है बेटा। इसी तरह से अगर हम एक डाइस का निकालें, डाइस में ये सभी चीजें क्या होती हैं, इक्वल होती हैं ना, इसका हम Volume कैसे निकालेंगे, इसका Volume निकालने के लिए देखिए, इसके Volume को निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इसकी ये भी साइड, ये एक लंबाई ले ली लेंथ, इसकी भी लंबाई चौड़ाई ले ली और इसकी ये वाली हाइट भी एक जैसी होती है। तो फिर एक Volume ऑफ क्यूब क्या होता है, ये है Volume ऑफ क्यूबाइड, ठीक है, ये Volume ऑफ क्या है हमारे पास, क्यूबाइड है। अब हम कर रहे हैं Volume ऑफ क्यूब। तो Volume ऑफ क्यूब में क्या है, तीनों चीजें लेंगे तो एज भी बोल देते हैं बेटा, साइड को क्या बोल देते हैं, एज भी बोलते हैं इसको, एज। ठीक है, तो Volume ऑफ क्यूब किसके बराबर होता है, side into side into side. तो इसकी तीनों चीजें साइड इंटू साइड, इसकी लंबाई चौड़ाई ऊंचाई है जो वो सारी सेम होती हैं, उसको हमने साइड नाम दे दिया। तो तीनों चीजें side into side into side, और जो इसका आंसर आएगा वो आ जाएगा क्यूबिक यूनिट में। ठीक है, आपने ये याद रखना है, Area स्क्वायर यूनिट में होता है और जो Volume होता है वो क्यूबिक यूनिट में होता है। इससे रिलेटेड ही बेटा हम क्वेश्चन करते हैं, देखिए आपको धीरे धीरे समझ आ जाएँगे, बहुत ईजी है। द Volume ऑफ क्यूबाइड किसके बराबर होएगा बेटा, length into breadth into height के। Volume ऑफ अ क्यूब जो कि डाइस की शेप में होता है, लूडो में जो डाइस होता है तो उसका edge into edge into edge या side into side into side. If each side of a cube is one centimetre, one metre, तो उसका Volume कितना होगा। अगर हर एक ही वन मीटर होगी तो बेटा Volume किसके बराबर होगा, देखिए आप, Volume is equal to one metre into one metre into one metre, क्योंकि side into side into side, तो ये कितना आ गया, वन ही आ गया, और यहाँ क्या लिखेंगे, क्यूबिक मीटर। ठीक है, क्यूबिक मीटर आ जाएगा। ठीक है, तो हमने यहाँ पर वन सी यू, क्यूबिक मैंने सी यू मीटर लगा दिया। Find the Volume of a cuboid यानी कि इरेजर टाइप, हुज लेंथ थ्री मीटर है बेटा, ब्रेड्थ वन मीटर है एंड हाइट फाइव मीटर है। आपको पता है लेंथ कितनी है, लेंथ कितनी है वन मीटर, ब्रेड्थ कितनी है थ्री मीटर एंड हाइट कितनी है फाइव मीटर। ठीक है, मान लीजिए तो Volume ऑफ क्यूबाइड किसके बराबर आएगा, Volume ऑफ क्यूबाइड किसके बराबर आ जाएगा, length into breadth into height, यानी one into three into five. तो कितना आ गया बेटा, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, वन जा फिफ्टीन, तो फिफ्टीन क्यूबिक मीटर। ठीक है, क्यूबिक मीटर, क्योंकि ये तीन है ना, तीन के लिए क्यूबिक और यहाँ मीटर लगा देना है। तो क्यूबिक की मैंने सी यू यूज की है, बी आई सी यूज नहीं की, तो सी यू शॉर्ट फॉर्म लगा देते हैं। तो Volume ऑफ क्यूबाइड क्या आता है, इन तीनों की मल्टीप्लाई होती है। ठीक है, तो इस तरह से हम क्यूबाइड का कोई भी क्यूबाइड का Volume आ जाए तो आपने इस तरह से पता करना है। अगर क्यूब का Volume आ जाए बेटा तो इसमें twelve into twelve into twelve कर देना है आपने, तो आपका क्यूब का आ जाएगा। ओके, इसी तरह से बेटा आपकी 15.2 है, find the Volume of the following solids in term of unit cubes, यानी कि उसको हमने यूनिट मान लेना है। हमने क्या करना है बेटा, ये हमें एक इरेजर या डाइस जैसी ही डायग्राम नजर आ रही है, मतलब इसकी लेंथ भी है, ब्रेड्थ भी है और हाइट भी होगी। तो हमने ये हाइट देखी बेटा कितनी है, हमने बॉक्स गिन लिया, ये वन सेंटीमीटर का या वन यूनिट का एक बॉक्स होता है, वन टू थ्री फोर फाइव, तो ये फाइव यूनिट हो गई। One two three four five six, तो मतलब ये जो लेंथ है वो सिक्स यूनिट की हो गई है। और ये देखिए ब्रेड्थ कितनी है, वन टू थ्री, तो ये थ्री यूनिट की होगी। तो हमारे पास लेंथ सिक्स, और ये फाइव आ गई और ये कितनी आ गई? थ्री आ गई। तो हमें पता है कि length into breadth into height लगा के हम क्या फाइंड आउट कर सकते हैं, इसका Volume पता कर सकते हैं। तो हमें फर्स्ट का Volume क्या होगा बेटा? Volume ऑफ सॉलिड, सॉलिड का Volume क्या होगा? Five, five unit into three unit into six unit, ठीक है। तीनों की हमने क्या कर दी? मल्टीप्लाई। तो कितना आ जाएगा बेटा? फाइव सिक्स थर्टी थ्री नाइन्टी। तो यहाँ पर क्या लगा देंगे? क्यूबिक यूनिट। अगर मीटर सेंटीमीटर नहीं दिया उसने यूनिट लिखा तो हम यूनिट लिख देंगे। इसी तरह से बेटा जब इसके बॉक्स फाइंड आउट करेंगे, ये सेवन है, इधर टू है और इधर काउंट किए तो फोर है, तो आपने इन तीनों की length into breadth into height की करके इसका Volume पता लग जाएगा। इसी तरह से बेटा आपने ये वाला, इसका और ये ऊपर वाले की बॉक्सेस गिन के इन तीनों की मल्टीप्लाई कर देनी है, तो ये हमारे पास इसका Volume आ जाएगा। तो इनको बोलते हैं इन सॉलिड्स का Volume कैसे पता करते हैं, जिनकी लेंथ ब्रेड्थ एंड हाइट होती है उनको Volume बोल देते हैं, जिसकी सिर्फ लेंथ एंड ब्रेड्थ होती है उसके जगह कवर की गई चीज को Area बोलते हैं। Thank you.